नमस्कार मेदिती फौसदर आप देख रहे हमारे साथ हमारा हेल्ड सेग्मेंट सेहत नामा आज हम बात करेंगे पेन किलर के बारे में शरीर में अक्सर हलका फुलका दर्द होने पर हम तुरंत पेन किलर की दवाओं का इस्तमाल करने लगते हैं इसमें हमें काफी ज़्याद समय और राहत मिल जाता है लेकें पेन किलर हमारे शरीर के अंदर अपना साइड इफेक्ट भी छोड़ देता है कई मामलों में तो पेन किलर लेने की आदत सी हो जाती है और लोग नियम में तौर पर इसका सेवन करने लगते हैं पेन किलर के अतिदिक सेवन से किड्नी, लिवर और हार्ट समित आपकी शरीर में कई अंगों को इसके साइड इफेक्ट पढ़ सकते हैं आपकी किड्नी और लिवर खराब भी हो सकता है साथ ही आपको दिल का दोरा भी पढ़ सकता है इसलिए ये बेहत जरूरी है कि आप अपने डॉक्टर की सेला के बाद ही कम मातरा में इसका सेवन करिए और पेन किलर को जितना हो सके अतना अवॉइट कीजिए आए जानते हैं पेन किलर आपके लिए कितना जादा नुकसान दायक हो सकता है और किन स्टिछों में आपको इसका इस्तिमाल करना चाहिए जरूर्ट से जादाए पेन किलर आपके लिए घातक साबित हो सकता है इसमें आपकी किड्नी और लिवर खराब भी हो सबूर में इसके अलावा तो दवाईयां डिप्रेशन और कारण भी बन सकती हैं चलिए अब जानते हैं कि इन स्थिती में जानलेवा हो सकती है पेंकिलर का इस्तमाल यदि दड़ सहन करना आपके लिए मुश्किल हो रहा है तो ऐसी स्थिती में तुरन पेंकिलर के इस्तमाल से बचना चाहिए पेंकिलर लेने के बाद यदि आपके पेंट में दर्ड शुरू हो जाता है तो आपको तुरन इसका इस्तमाल बंद कर देना चाहिए प्रेंगनेंसी के दौरान पेंकिलर का इस्तमाल आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है आपको हार्ट की समस्था है तो आपको डॉक्टर की सला के बिनाई कोई भी पेंकिलर लेना आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है इसलिए ऐसी स्थिती में पेंकिलर का इस्तिमाल ना कीजिए सबसे पहले उसके साइड इफेक्स के बारे में भी जरूर पता लगा लिजे इसकी जानकारी आपको दवा के रैपर के पीछे लिखी होती है इनका जादा सेवन आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है ये दवाईया दांतों को रुकसान भी पहुंचा सकती है साथ इसके जादा सेवन से आपकी किड्नी, हार्ट, बलड और लिवर से जोड़ी काई इंफेक्शन भी आपको हो सकते है डॉक्टर्स के अनुसार बिना पर्मीशन और अधिक समय तक पेंकिलर का इस्तमाल आपके शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है इसलिए इनका जादा सेवन करने से आप बचिए और जादा तर पेंकिलर्स को अवॉइड कीजिए आज के लिए इतना ही ऐसे हेल्थ रेट टिप्स के लिए बने रही हमारे चैनल दनगरी मीडिया के साथ तन्यवाद